Hello friends, I welcome to all of you to Sleepy Classes. आज का हमारा टॉपिक है हिस्ट्री। हिस्ट्री में हम कौन से सब टॉपिक्स करने वाले हैं? Rigvedic period, Mahajanapadas and modern age. तो उस पर कुछ क्वेश्चंस आज हम सॉल्व करेंगे और सीखेंगे कैसे इसको टैकल करना है फॉर प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव। ओके, तो आज का पहला सवाल, पहला सवाल किस पे है? अशोका के एडिक्ट्स से। थ्रू आउट द इंडिया वो एडिक्ट्स प्लांट करे गए हैं। तो एक एडिक्ट यूपीएससी ने पूछा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, कौन से एडिक्ट में अशोका का नाम और उसकी पोर्ट्रेट प्रेजेंट है? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देन सेकंड क्वेश्चन, अब सोशल लाइफ हमें मेंस में भी आ सकता है, प्रीलिम्स में भी आ सकता है। तो अब ये क्वेश्चन क्या है, इंडस वैली सिविलाइजेशन हम पुराने टॉपिक में कर चुके हैं तो वो भी रिवाइज होएगा हमारा, और ऋग्वैदिक पीरियड। तो ये तो ये क्वेश्चन क्या है, इसमें सोशल लाइफ कंपेयर हो रही है दोनों एरा की, और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, बहुत अच्छा फ्रेम किया हुआ है, तो प्लीज आप ट्राई करके देखिए question. Then third question, Ashoka's policy of Dhamma. ये धम्मा पॉलिसी हमें पता है सेक्युलरिज्म के लिए भी इंपॉर्टेंट है मेंस पर्सपेक्टिव से, थोड़े हमें इसके प्रोविजंस भी पता होना चाहिए, हम एथिक्स में भी एग्जांपल यूज करते हैं, तो क्यों ना इस पे थोड़े से प्रीलिम्स के क्वेश्चन हम सॉल्व करके देखें कि अगर यूपीएससी इसको प्रीलिम्स में भी पूछ ले अगर क्वेश्चन, तो ये कुछ स्टेटमेंट्स है। Okay, then fourth question, fourth question क्या कह रहा है, देखो ऋग्वैदिक पीरियड में कुछ रिवर्स के नाम लिखे हैं और उनका एंशिएंट नेम जो आज के प्रेजेंट टाइम में है, तो क्यों ना हम ये क्वेश्चन सॉल्व करके देखें, बिकॉज रट्टा तो मानना ही है हमें आफ्टर ऑल। तो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करके हमें पॉइंट्स हमारे दिमाग में बैठना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये अच्छा क्वेश्चन फ्रेम किया है, प्लीज सॉल्व करो। देन लास्ट क्वेश्चन, अब आप देखोगे हर साल Maurya age and Gupta age, इन दो पे हमेशा हर साल एक क्वेश्चन आता है और एडमिनिस्ट्रेशन पे एक क्वेश्चन आता ही आता है, या फिर कोई टर्म आ जाएगी कि ये टर्म का मीनिंग क्या है, तो ऐसे क्वेश्चन आपको हर साल मिलेगा। तो यही मैंने कोशिश किया एक टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन पे क्वेश्चन फ्रेम करने की, उसमें आपको मैं तीन चार फैक्ट्स आपको इसी में ही रिवाइज करवा दूंगा ताकि थोड़ा सा आपको आइडिया लग जाए। अगर क्वेश्चन अगर यूपीएससी पूछ भी ले उदक भाग क्या होता है या सन्निधाता क्या होता है, तो आपको आइडिया हो। एंड मोरओवर ये पूरी एक लिस्ट है, हमें पूरी रट्टा मारनी पड़ेगी, ये इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। इसका यही सोल्यूशन है कि बार बार रिवाइज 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 करते रहो ताकि आप यूज हो जाओ इन टर्म से और सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। पर एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा हर साल, तो प्लीज़ वीडियो पॉज करो और सॉल्व करो। सॉल्व करने के बाद प्लीज़ मेरे को स्कोर बताना और बताना कि कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है हिस्ट्री में। हिस्ट्री में रट्टा नहीं मार पा रहे, फैक्ट्स भूल जाते हो, रिवाइज नहीं कर पा रहे, सोर्सेज में इशू है, प्लीज़ मुझे अच्छे से इलेबरेट करके बताना ताकि हम और अच्छे से आपकी हेल्प कर सकें। चलो आइए सॉल्व करके देखते हैं अब हम क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि in which of the following relief sculpture inscriptions is Ranya Ashok. अब देखो रन्या अशोक एक आपको नया टर्म मिल गया, Ranya Ashok means Raja Ashok, mention along with the stone portrait of Ashoka. तो दो Ranya Ashok and stone portrait of Ashoka. अब ये कौन से इंस्क्रिप्शन में है, तो इसका आंसर है कंगन हाली। ऑलराइट, सांची, शाहबाजगढ़ी एंड सोगरा ये आंसर नहीं है, इसका आंसर कंगन हाली। अब देखो कंगन हाली एक्चुअली न्यूज़ में भी था, ये कंगन हाली तो ये बेसिकली कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट में है। कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट में हमें एक कंगन हाली एक लोकेशन है, वहाँ पे हमें ये एडिक्ट्स मिलते हैं। और जहाँ पे हमें एडिक्ट क्या मिल रहे हैं, वहाँ पे अशोका की पोर्ट्रेट भी है जो क्वींस और अपने सर्वेंट्स के साथ खड़े हुए हैं, और साथ में वहाँ पे एक स्टोन स्लैब है, वहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है रन्या अशोका, किंग अशोका। तो ये अकेली पोर्ट्रेट और स्कल्पचर का कॉम्बिनेशन, स्टोन स्लैब का कॉम्बिनेशन है जो हमें इंडिया में मिल रहा है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट था, इसलिए यूपीएससी ने इसको पूछा, राइट। Then बाकी लोकेशंस, अब देखो यूपीएससी ने क्वेश्चन कैसे फ्रेम किया हुआ है। सांची आपको पता है, सांची एक बुद्धिस्ट साइट है और बुद्धिस्ट साइट में आपको पता है वहाँ पे अशोका के एडिक्ट्स नहीं थे, तो आप इसको एलिमिनेट कर सकते थे। पर बाकी दो लोकेशंस, अब ये भी दो नई लोकेशंस आ गई, तो अब इसको कैसे हमें लर्निंग में लाना है। अब देखो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आ चुका है, तो अब यूपीएससी क्या कर सकती है, next time instead of asking question on Kankanhalli, वो इन ऑप्शन से भी क्वेश्चन फ्रेम कर सकती है। तो आपको थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए इनके बारे में कि अगर इनकेस फ्यूचर में क्वेश्चन आ जाए या किसी और क्वेश्चन के पॉइंट में रेफर हो जाए शाबाश गाड़ी या सो गौरा, राइट। तो इनके लिए बेसिक इन्फॉर्मेशन, शाहबाज घाटी कहाँ पे लोकेटेड है, पाकिस्तान में, और वहाँ पे भी हमें अशोका के एडिक्ट्स मिलते हैं, पर हमें वहाँ पे क्या नहीं मिलता, portrait of Ashoka and slab पे लिखा हुआ किंग अशोका या रन्य अशोका, तो ये ध्यान में रखना आप। सांची स्तूपा बता दिया। सोगुड़ा, सोगुड़ा कहाँ पे है, ये लोकेटेड है गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश, वहाँ पे लोकेटेड है। वहाँ पे कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है और वहाँ पे क्या है, किस लैंग्वेज में लिखा हुआ है, प्राकृत लैंग्वेज और ब्राह्मी स्क्रिप्ट यूज करके वो वहाँ पे हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आप ध्यान में रखना बस, अगर फ्यूचर में कभी यूपीएससी इसको इस ऑप्शन से ही क्वेश्चन फ्रेम करते। Okay, then second question, social life compare कर रहे हैं या, या हम बोल सकते हैं कल्चर कंपेयर कर रहे हैं, किनका, ऋग्वैदिक आर्यंस है, इंडस वैली। हमें पता है इंडस वैली पहले आया, फिर ऋग्वैदिक आर्यंस आए थे, तो इनके बीच में सोशल लाइफ कंपेयर कर रहे हैं। तो इसमें एक ऑप्शन ये भी बन सकता था, जैसे इसमें है नहीं, हमारा फर्स्ट अर्बनाइजेशन सिटीज़ कहाँ मिलती है हमें, अर्बन सिटीज़ हमें मिलती है in case of Harappa. Rigvedic period में क्या था, वहाँ पे विलेजेस थे, तो वहाँ पे रूरल कल्चर मिलता है, ऐसे भी यूपीएससी फ्रेम कर सकती है। तो ये आप ट्रांजिशन भी ऑब्जर्व करना जब आप पढ़ते हो ना ऋग्वैदिक और इंडस वैली या ऋग्वैदिक के बाद मौर्यंस आएगा, मौर्यंस के बाद गुप्ता, जो भी आते रहेंगे एरस, तो आप सोशल लाइफ भी कंपेयर करा करो, ये आपके एसेस में भी हेल्पफुल रहेगा। लाइक अगर सपोज वुमेन का ट्रांजिशन बताना है, <coughs> विमेन पे ऐसे आ गया सपोज, उसमें क्या बताना होगा आपको, आपको बताना होगा कि विमेन का पास्ट में हिस्ट्री में कैसा रिलेशन था और जो इश्यूज आज हम फेस कर रहे हैं वो पुरानी भी पहले भी थे और उनकी सिचुएशन डिटोरिएट ही हुई है, ख़राब ही हुई है और प्रेजेंट और प्रेजेंट में आते आते और ख़राब होगी। तो वो ट्रांजिशन समझने के लिए वो आपको आइडिया होना चाहिए सोशल लाइफ हर एरा में कैसे कैसे था, तो आपको ऐसे कंपैरिजन भी आना चाहिए।
ओके, इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, पहला कहते हैं Rigvedic Aryans use the coat of mail and helmet in warfare, whereas the people of Indus Valley civilization did not leave any evidence of using them. हमें पता है सेकंड हाफ तो हमें पता ही है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में कोई हमें वॉरफेयर का एविडेंस नहीं मिला, तो सेकंड पार्ट सही है। अब हम फंस गए फर्स्ट पार्ट। अब देखो फर्स्ट पार्ट ये कि फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, तो आपको ऋग्वैदिक पीरियड अच्छे से पढ़ना है। तो, तो बेसिकली इन्फॉर्मेशन अगर देखें हम, वो क्या बोलता है, ऋग्वैदिक चैरियटर्स, और वो हॉर्स चैरियट्स इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में, right. So they had used Varma, Varma means coats of mail, and helmets, helmets को क्या बोलते थे, सिप्रा और सिरोनास्त्रा ये बोलते थे। So they had introduce this into India. तो आपको ये इन्फॉर्मेशन अब आपको मिल गई, प्लीज ये ध्यान में रखना। And they were also equipped, और क्या लेके आए थे वो जब वॉरफेयर में इन्वॉल्व थे, अस्सी which is another term for swords, then हनास अनदर टर्म फॉर एरोस, फिर इलिहिनास, इलिहियानस बोस को बोलते थे। तो पहला ऑप्शन सही है, तो पहला ऑप्शन सही है। पर अगर हम देखें आंसर में, आंसर में क्या रखा हुआ है, वन इज करेक्ट, पर अभी भी ऑप्शन बाकी के one and three, one two and three, तो हमें थ्री भी पता करना पड़ेगा कि सही है या गलत है। तो हम देखिए, अगर देखो सेकंड हमें पता ही है रॉन्ग है, कैसे, Rigvedic Aryans knew gold silver copper, चलो ये सही है, whereas Indus Valley knew only copper and iron. अब यहाँ पे देखो एक कीवर्ड के आयरन, आयरन एज कब स्टार्ट हुई थी, जब वैदिक पीरियड आया था। तो ये स्टेटमेंट आपको वैसे ही पढ़ते ही रॉन्ग हो जाना चाहिए, राइट। और एक और चीज़, आपको अगर थोड़ा आपने इंडस वैली अच्छे से पढ़ा है तो आप देखोगे वहाँ पे सील्स, इवन ऑर्नामेंट्स यूज़ करते थे हड़प्पन्स, तो वो किसके थे, गोल्ड सिल्वर कॉपर वो यूज़ करते थे। तो उससे भी आप लॉजिकली मतलब आप बोल सकते हो कि ये ऑप्शन गलत है। देन थर्ड, थर्ड क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है, ये मैंने अलग से फ्रेम किया है। It is a practice of using burn bricks for house construction was introduced by Harappans. हमें पता है हड़प्पन्स के टाइम पे बर्न ब्रिक्स के हाउसेस मिलते थे, पर यहाँ पे क्या second statement, but it was used extensively by Rigvedic Aryans. अब देखो यहाँ पे ट्रिक क्या है, ऋग्वैदिक आर्यंस रूरल कम्युनिटी थी, नॉट अर्बन, तो वहाँ पे बर्न ब्रिक्स का कोई हमें साइन नहीं मिला, तो थर्ड ऑप्शन इज रॉन्ग, तो आंसर इज ओनली वन। तो देखो ये ऐसे कंपैरिजन बेस्ड क्वेश्चंस भी यूपीएससी पूछती है। ओके, तो आप ये एक्सप्लेनेशन देख सकते हो, answer is one, one only A. Okay, तो explanation part, statement one, statement two is incorrect, statement three is incorrect. Then we have थोड़ी सी इंफॉर्मेशन और मैंने एडिशनल आपको दे दी कि प्लोइंग के बेस पे आ सकता है क्वेश्चन। तो हमें पता है प्लोइंग का एविडेंस हमें मिला था कालीबंगन में, पर एक्सटेंसिवली प्लोइंग हमें कब मिली है, आर्यंस के टाइम पे, बिकॉज उन्होंने एग्रीकल्चर को रेवोल्यूशनाइज कर दिया था। फिर आर्मीज, हमें पता है आर्यंस आए थे, आर्यंस वर फाइटर, वॉरफेयर में इन्वॉल्व थे। पर एक और चीज़ आपको पॉइंट ध्यान में रखना है कि उन्होंने आर्मी मेंटेन नहीं करते थे, रेगुलर आर्मीज मेंटेन नहीं करते थे। अब इसको कंपैरिजन कैसे आ जाएगा, रेगुलर आर्मीज आर्यंस मेंटेन नहीं करते थे, कौन मेंटेन करते थे, नेक्स्ट जो आए थे महाजनपदास, जो मौर्यंस, तब हमें रेगुलर आर्मीज मेंटेन मिलती थी, तभी टैक्सेस चार्ज होना स्टार्ट हो गए थे। तो ऐसे कंपैरिजन करना बहुत ज़रूरी है, right. Okay, then comes third question. Third question, Ashoka's policy of Dhamma, easy question था, इसमें बस ट्रैप करने वाला था फर्स्ट क्वेश्चन। उसमें भी अगर आपने पढ़ा हो अशोका's पॉलिसी ऑफ धम्मा, उसमें पहला स्टेटमेंट यही होता है कि अशोका's की पॉलिसी कौन प्रमोट करता था, धम्मा माता। So they were promoted by Dhamma Mahamattas. So ये प्रमोट करते थे अशोका की पॉलिसी, जो मैसेज स्प्रेड कर रहे थे। और राज, राजुकास क्या थे, they were basically responsible for administration of justice, जजेस थे, इनको हम राजुकास बोलते थे। तो पहला स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। देन सेकंड स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, it was its main objective was to maintain social order. ये तो बेसिक ऑर्डर, बेसिक प्रिंसिपल है, तभी हम अशोका की धम्मा पॉलिसी को अभी भी फॉलो करते हैं। सोशल ऑर्डर मेंटेन करना चाहते थे, फ्रेटर्निटी, इक्वालिटी, सेक्युलरिज्म, ये सब इसके प्रिंसिपल्स थे। तो इंस्टेड ऑफ सोशल ऑर्डर वो ये भी मेंशन कर सकते हैं कि its aim was to promote secularism, fraternity, brotherhood promote हो, इक्वालिटी प्रमोट हो, ये ऐसे भी यूपीएससी फ्रेम कर सकती है। तो आपको सोशल ऑर्डर का मीनिंग क्लियर होना चाहिए। तो सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट। अब देखो ऑप्शन में हमें पता है वन इज रॉन्ग, तो ऑब्वियसली आंसर टू एंड थ्री ही होएगा। और अगर थर्ड ऑप्शन भी देखें हम, <coughs> वो क्या कह रहे हैं, James Prinsep was the first to decipher the edicts of the king Ashoka. ये सबसे बेसिक फैक्ट है, एनसीईआरटी उठाओगे सबसे पहले यही लिखा होता है। उसने ब्राह्मी एंड खरोष्टी स्क्रिप्ट को डिसाइफर किया था। तो ये ऑप्शन आपका वैसे ही सही हो जाना चाहिए था। तो अब आपको पता है थ्री सही है, टू सही है, तो उससे भी आंसर हमारा निकल रहा था अगर फर्स्ट भी आपको अगर नहीं आता। तो यूपीएससी ऐसे भी आपको हेल्प करता है क्वेश्चंस ऑप्शंस के थ्रू कि आप ठीक है कुछ नहीं होता अगर फर्स्ट ऑप्शन नहीं आता फिर भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर जाओगे। बस उसने आपको प्रेशर बिल्ड कर दिया फर्स्ट ऑप्शन टफ देके, बस स्टिल आपको ऑप्शंस के थ्रू आपको कंफर्ट प्रोवाइड कर दिया। ऐसे भी यूपीएससी माइंड गेम्स खेलता है। ओके, ये एक्सप्लेनेशन पार्ट आप पढ़ सकते हो, राइट। ओके, फोर्थ क्वेश्चन, ऋग्वैदिक पीरियड में जो हमारी वेदास थी, ऋग्वेदा, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, ये सब वेदास थी, उनमें कुछ कुछ रिवर्स के नाम लिखे हैं और रिवर्स के जो आज के टाइम पे हम पढ़ते हैं रिवर्स के नेम, उनके उन रिवर्स को एंशिएंट नेम्स के फॉर्म में लिखे हैं, तो वो उस पर बेसिक क्वेश्चन है ये। इसमें एक, एक चीज़ नोटिस करने वाली थी, यहाँ पे मैंने मेंशन किया था इनकरेक्टली करेक्ट मैच्ड, तो ये ध्यान में जरूर रखना इनकरेक्टली। ऐसे हम, हमें क्या लगता है हम सॉल्व करने लग जाते हैं और हम आंसर मार्क किसके हिसाब से करते हैं, करेक्टली मैच्ड के हिसाब से, पर यहाँ ये ध्यान रखना इनकरेक्टली मैच्ड।
तो इसका आंसर क्या है? Pair one is correct, two and three are wrong. इसमें बेसिकली मैंने क्या किया, इंटरचेंज कर दिया। रावी परुष्णी, रावी का नेम परुष्णी है, चिनाब का नेम असिकनी है, और ब्यास को विपाशा ही बोलते हैं। तो answer two and three because in they are incorrectly matched. तो ये टेबल है, तो आप याद कर लेना। ये रिवर्स का देखो थोड़ा सा रट्टा है, पर हाँ ये टेबल को बार बार देखते रहोगे तो आपको नाम ऐसे ही याद होना शुरू हो जाएंगे। लाइक ब्यास का ऐसे I have I know someone whose name is Vipasha, तो मतलब Beas river, then Parushni Ravi river, Asikni Chenab, then Jhelum Vitasta, then Parushni Ravi आपको वैसे याद होना चाहिए, यहाँ पे बैटल ऑफ टेन किंग्स हुआ था, राइट। Then Kabul को कुबा, कुरम को कुबू, ये ऑब्जर्व कर लेना, कुबू एंड कुबा, कुरम एंड काबुल को, राइट। Then बाकी रिवर्स गागरा, घग्गर रिवर इतना न्यूज़ में रहता है तो आपको घग्गर रिवर का जरूर पता होना चाहिए, because हरियाणा गवर्नमेंट रिवाइव करने की कोशिश कर रहा है घग्गर रिवर को, तो उसको क्या बोलते हैं, दृष्टवती। ऐसी घग्गर रिवर को एक और है, उसको हम क्या बोलते हैं, सरस्वती और दृष्टवर्ती, वही सेम ही होगा, दृष्टवती और दृष्टवर्ती। और सरस्वती रिवर को भी हरियाणा गवर्नमेंट रिवाइव करने की कोशिश कर रहा है, तो ये भी आपको आइडिया होना चाहिए। ओके, ये कुछ रिवर्स है। स्वैट वैली, स्वैट पे एक बार क्वेश्चन आया था, यूपीएससी ने कितना अच्छा फ्रेम किया था। देखो स्वैट हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं, पर यूपीएससी ने उसको जोग्राफिकल एंगल देता है कि स्वैट वैली कहाँ लोकेटेड है, पर आपको रिकॉल होना चाहिए स्वैट हम हिस्ट्री में ही पढ़ते हैं। यूपीएससी आजकल ऐसे कर रहा है कि वो क्या कर रहा है, आपकी जोग्राफिकल लोकेशन हमारी हिस्ट्री वाली बुक से उठा रहा है और क्वेश्चन ऐसे पूछता है कि जैसे वो ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। और आप देखो ज्योग्राफी की एनसीईआरटी में वो कंटेंट मिलता ही नहीं है, वो कहाँ पे मिलता है, हिस्ट्री की बुक में। तो हिस्ट्री की बुक में अगर आपको कोई ज्योग्राफिकल न्यूज़ इन्फॉर्मेशन अगर मिलता है तो उसको एक बार देख लो कि वो लोकेशन कहाँ पे है, बिकॉज यूपीएससी ऐसे कर रहा है। जैसे लास्ट टाइम एक क्वेश्चन आया था, एक लेक पे भी आया था, सलाइन लेक कौन सी है, वो आपको ज्योग्राफी के बुक्स में नहीं मिलेगा, वो हिस्ट्री की बुक्स में अवेलेबल था, राइट। तो ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी पूछ रहा है, तो ये प्लीज़ टेबल याद कर लेना, बार बार रिवाइज करते रहो तभी याद होते हैं फैक्ट्स। ओके, तो ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन कुछ स्पेशल अबाउट ये rivers, Chenab, Ravi, Indus river, Indus river को सिंधु बोलते हैं, राइट, और वहीं से हमारा नाम जनरेट हुआ था Hindu. Clear? Okay, last question, tax administration of Mauryan. तो अब ये क्या है, अब वो देखो तीनों स्टेटमेंट सही है। मेरा इस क्वेश्चन में एम था कि आपको थोड़ा आइडिया दूं, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूं, इसलिए मैंने थोड़ा डिफिकल्टी नहीं रखा। डिफिकल्टी इस वजह से बिकॉज ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसलिए डिफिकल्ट हो गया। तो देखो पहला स्टेटमेंट क्या बोलता है, Sannidhata was the officer in charge of the state treasury. ये स्टेटमेंट सही है, इसमें एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है।
फिर आप सेकंड स्टेटमेंट फिर भी गेस कर सकते रहे, मौर्यन पीरियड में taxes were collected both in kind and cash. Cash हो गया जैसे मैं पैसों में आपको टैक्स पे कर रहा हूँ, काइंड हो गया मैं आपको क्या कर रहा हूँ, जैसे मैंने कुछ क्रॉप प्रोड्यूस किया उसका कुछ शेयर मैं सरकार को दे रहा हूँ, तो वो क्या है काइंड, काइंड एंड कैश। जैसे आज के टाइम में हम टैक्स कैसे पे करते हैं, सिर्फ कैश से, काइंड से नहीं पे करते। जैसे काइंड और भी वे से होता था टैक्स पे करना, फोर्स लेबर के थ्रू, जिसको हम बोलते हैं विष्टि। ये भी एक बार यूपीएससी पूछ चुकी है, फोर्स लेबर का अनदर टर्म क्या है, विष्टि। फिर ऐसी एग्रीकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इरिगेशन पे क्वेश्चन पूछ चुके हैं यूपीएससी। तो मैंने ऐसी एक उदाक भाग, उदाक भाग क्या है, it was a fees levied on farmers for use of irrigation. तो इरिगेशन सरकार प्रोवाइड कर रही थी, उसको यूज करने के लिए आप टैक्स पे करते हो, तो उसको क्या बोलते थे, उदाक भाग। तो ये ध्यान में रखना। तो ये तीन इन्फॉर्मेशन आपको मिल गई, न्यू इन्फॉर्मेशन, तो प्लीज़ ये रिवाइज करते रहना। तो ये एक्सप्लेनेशन, इसमें सन्निधाता आ गया और समर्थ भी एक ऑफिसर होता था जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती थी, असेसमेंट ऑफ टैक्सेस, जो आपने अब बनना है आईआरएस ऑफिसर। तो I Indian revenue service officer वो क्या है, उसको मौर्यन पीरियड में क्या बोलते थे, समर्थ। ऐसे भी यूपीएससी पूछ सकती है कि what what is the ancient name for Indian revenue service और what was the Indian revenue service officer based similar kind of officer in the Mauryan period known as, ऐसे भी यूपीएससी पूछ सकती है। तो समर्थ, सन्निधाता Samarth, taxes were collected in both cash and kind. Then Arthashastra, Arthashastra क्या बोलता था, जो भी आप ग्रेन्स कलेक्ट कर रहे हो उसको स्टोर करके रखो ताकि जब ड्राउट वाला पीरियड हो उसमें हम यूज़ कर सकें। तो आप इस इंफॉर्मेशन को यूज़ कर सकते हो। जैसे आज के टाइम भी क्या होता है, हम बफर स्टॉक रखते हैं एक्स्ट्रा ग्रेन्स के लिए, तो उसको क्या करें, स्टोर करके रख रहे हैं ताकि अगर फ्लड आ जाए, कोई डिजास्टर आ जाए, कुछ भी शॉकिंग इवेंट आ जाए, जैसे अभी कोविड आया था, तो हम उस बफर स्टॉक को यूज़ कर सकते हैं for the purpose of food security. तो इसको आप यूज़ कर सकते हो, अर्थशास्त्र ने भी मेंशन किया था, एस वगैरह में यूज़ कर सकते हो, राइट। Then उदाक भाग, ये क्या है, वही इन्फॉर्मेशन मैंने आपको समझा दी है, और ये कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी मेंशनड है। तो एक इन्फॉर्मेशन क्या मिली, अर्थ, अर्थशास्त्र किसने लिखा, कौटिल्य ने, और ये इन्फॉर्मेशन आपको मिल गई। Then थोड़ी एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की है। तो मेन रेवेन्यू कहाँ से आता था मौर्यंस का, लैंड टैक्स से, जिसको बोलते रहे भाग, right. Then state, then state ने, स्टेट क्या करती थी, स्टेट हायर करती थी कुछ आर्टिजन्स को, ship builders, builders in stone, ये इन सबको। तो उनको क्या बोलती थी, आप हमें सिर्फ अपनी लेबर प्रोवाइड करो, कंपल्सरी लेबर, और हम आपसे टैक्स नहीं चार्ज करेंगे। तो गवर्नमेंट ये भी सर्विस अवेलेबल होती थी उस टाइम पे। Then एक और kind of tax, levy of Pranay, Pranay tax, इसको बोलते थे गिफ्ट ऑफ अफेक्शन। तो गवर्नमेंट क्या इसको भी चार्ज करती रही और ये भी मेंशन है अर्थशास्त्र में। तो ये ध्यान में रखना कहाँ पे, बिकॉज यूपीएससी इसको ऐसे कैसे पूछ सकती है कि अर्थशास्त्र में कौन कौन से टैक्सेस मेंशनड है।
Okay friends, I hope this session was helpful to you. तो आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी, हमारा करंट अफेयर्स स्टार्ट हो रहा है बैच, तो पोर्टल पे है, पोर्टल पे लाइव क्लासेस भी अवेलेबल है, ऑफलाइन भी अवेलेबल है और साथ में प्री रिकॉर्डेड वीडियोस भी अवेलेबल है। अगर आप रियल टाइम पे वॉच नहीं कर सकते तो प्री रिकॉर्डेड वीडियोस भी आपको अवेलेबल होगी और वो वीडियोस कॉम्प्रिहेंसिवली होंगी, प्रीलिम्स मेन सब कवर्ड होएगा, हर सब्जेक्ट कवर कवर्ड होएगा और PDFs भी आपको मिलती रहेगी टाइम टू टाइम। तो ये प्लीज़ आप पोर्टल पे जाके चेक कर सकते हो। ऐसे ही कोर्सेज हम प्रोवाइड कर रहे हैं, ये कोर्सेज लाइव और ऑफलाइन दोनों मोड में अवेलेबल है और प्री रिकॉर्डेड इसकी भी अवेलेबल है और ये भी कॉम्प्रिहेंसिवली कवर्ड होएगी, prelims mains then PYQs covered होंगे, करंट अफेयर भी इंकॉर्पोरेटेड होंगे स्टैटिक सिलेबस के साथ। तो प्लीज़ आप ये देख सकते हो और ये कोर्सेज के आपके डिमांड के हिसाब से है, जो सा कोर्स आपने ज्वाइन करना है वो ज्वाइन करो, सब्जेक्ट स्पेसिफिक, आपको पूरा कोर्स एनरोल करने की जरूरत नहीं है जीएस कोर्स। तो प्लीज़ आप ये चेकआउट कर सकते हो पोर्टल पे। ओके, बाकी कोई भी डाउट हो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ या फिर आप मुझे मेल ड्रॉप कर सकते हो। आई एम रियली हैप्पी कि मुझे मेल्स आ रही है बहुत लोगों की और मैं और मैं उनको हैप्पीली हेल्प कर पा रहा हूँ। Okay okay friends, thank you so much, have a nice day ahead and फिर हम कल मिलते हैं। Thank you, bye bye.